तो देखे भारत का भुगोल अपने आप में बहुत ही महत्यपूर्ण विशह है और साथ ही साथ आप ये समझे कि जब तक आप भारत के भुगोल को अच्छी तरीके से नहीं समझते जितने भी लोकेशन से इनको अच्छी तरीके से नहीं समझते तो जो बाकी के विशह हैं ब और मेरा उद्देश ये रहेगा कि जितना भी समय आप मेरे साथ लें, जो कुछ भी मैं पढ़ाऊं, मेरे साथ साथ ही आपको याद होता चला जाए, मैं इस तकनीकी के साथ आपको पढ़ाऊंगा, कुछ भी छोड़ के नहीं चलूँगा, हर चीज पढ़ाता जाऊंगा, हर आप समझते जाएगा, बहुत बेसिक से चालू करेंगे और धीरे धीरे आप सभी को एडवांस लेबल तक ले जाऊंगा, ठीक है, तो आपको गंभीरता पुरुक मेरे साथ बैठना है, चीजों को समझना है, पढ़ना है, अभी तक जो भी अध्यतन है, अब तक का जो सब स अपडेटेड है, सारी चीजे, सारे आकडे तत्यों को मैं अपडेटेड करके ही आपको पढ़ाऊंगा, कोई भी चीज ऐसे ले करके नहीं चलेंगे, ठीक है, लास्ट में इस टॉपिक से जुड़े हुए जो कोश्चन्स है, उन कोश्चन्स को भी हल करवाऊंगा, तो उस सब्सक्निस टॉड़ी टूड़ेशन का एٹलसा आता है, मैं आपको अभी दिखा देता हूं, सब्सक्राइज नहीं चले इसट्ड़ेकर के मैं आपको दिखा दूँगा एटलस को लेकर के एक अलग से वीडियो अप लोगों तक मैं पहुँचा दूँगा, तो आप लोग ल होना चाहिए जितने भी बच्चे हैं सबको एक ले लेना चाहिए क्योंकि यहां पर क्या है ब्लैंक मांचित्रण होता है ब्लैंक मांचित्र और एक स्टडी टुडे यहां पर मैं बनाऊंगा वो सारी चीज़े आपके पास होनी चाहिए और इंडियन जोग्रोफी को पठने के लिए सबसे बेश तरीका है कि आप मैप अटलस का साथ ले करके चलें क्योंकि यहां पर जितनी भी लोकेशन से आप खुद भी ड्रॉ करते चलिए और साथ में एट स्पोर्ड का एटलस भी रख रहे हो और येंटे ब्लेक स्वान गा भी रख सकते हैं वह एटलस भी बुरे नहीं है बट इस टड़ी टूड़े पब्लिकेशन के एटलस में काफी सारी समागरी काफी सारा कंटेंट आपका बहतर मिलता है तो मैं आपको रिकमेंड जो कर रहा कर रहा हूं और यह एटलस आपको संस्थान में मिल जाएंगे इसके लिए मैं कॉंटेक्ट नंबर आपको दिये दे रहा हूं यहां पर संपर्क करके आप इसे मंगवा सकते हैं 8929-821970 यह आजात पुब्लिकेशन का नंबर है आपको कोई भी बुक चाहिए जारखंड राज से जुड़ी हुई संग लोग सेवायोग आईयस एकजाम से जुड़ी हुई या कोई भी जितने भी PCS हैं चाहे BPSC, UPPSC, MPPSC सब की सारे लोग सेवायोग आईयस और PCS एकजाम की पुष्ट के यहां पर आपको मिल जाती है 8929-821970 ठीक है इस नंबर पे आप कॉन्टेक करके आप कोई भी एटलस या कटेंड रॉग कहीं पर भी है भारत के किसी भी छेतर में हैं आपको उपलब्दता सुनिश्चित कर दी जाएगी तो यह कटेंड रॉजरूर रखिएगा सभी बच्चे आपके आसपास कहीं मिल जाता है तो वहां से भी आप लोग ले सकते हैं ठीक है तो यह बिदाउट इसके नहीं चलेगा और मैं जल्द ही आपको जो आपका इस ट्री टूडे पब्लिकेशन का एटलस है रिव्यू कर दूगा और उसके बारे में भी आपको बता दूगा ठीक है बेस्ट एटलस है आप लोगों के पास होगा भी तो उसी से पढ़िएगा चलिए तो भारत के भुगोल का देखे यह राजनितिक मान चित्रण है और यह आपका भहुत तिक मान चित्रण है यह आप को समझते हुए चले जाना है यदि हम देखे बिश्चु के मान चित्र की बात करें तो बिश्चु के मान चित्र में आप सभी को पता है कि टोटल महाद्यूपों की बात करें तो साथ महाद्यूप है ठीक है साथ महाद्यूप है बाकि आपकी वाटर बॉड़ी है यदि जानते भारत आपका एसिया में ही अवस्तित है एसिया के बाद आपका एसिया से ही जुड़ा हुआ है यूरोप महादियूप है इसके बाद उत्री अमेरिका महादियूप है और इसके बाद आपका जो है अफ्रीका महादियूप है ये टोटल पांच हो गए एसिया यूरोप उत्री अमेरिका दच्छडी अमेरिका और नीचे आपका अफरीका है इधर अस्ट्रेलिया है छट्वा आपका अस्ट्रेलिया है और फिर आपका एक महाद्यूप है जो पूरी तरीके से वीरान है वहाँ पे कोई ने रहता दच्छडी गोलार्द में अवस्तित है जिसका ना है और ऐसिया महाद्यूप को एसिया को भी कई भागों में विभाजित किया गया है मैं चित्र पर ले चलता हूँ आपको वल्ड का मांचित्र यह नहीं और यह देखें यह देखें यह और अलग करताcan pete को एक की סविखेंबट bureaucप सी यह प्र Says पहले यूरॉप और एश्या एक ही होते थे तो ये एशिया को यूरोप से अलग करता है रसिया आधह आधह आपको ऐसीया में पड़ता है अहीं डेख सकते हैं ठीक है आपका अस्ट्रेलिया पढ़ जाता है और अस्ट्रेलिया हमारा भारत है यह मैं थोड़ा सा रफली मानचित्र बना रहा हूं इधर अरब देश है सारे के सारे इधर भूमद्य सागर से जो पूरप का पूरप पूरप छेत्र है सब एशिया के अंतरगत आता है इधर यह आप आपका यह हो गया एशिया एक बार थोड़ा सा मानचित्र से आपको चीज़े ज्यादा समझ में आ जाएंगी एशिया दूसरा है आपका यूरोप दूसरा है आपका यूरोप तीसरा है आपका उत्तरी अमेरिका उत्तरी अमेरिका ठीक है चोथा है आपका दच्छडी अमे आश्ट्रेलिया महादीूप में देखा जाए तो एक ही देश है यहां पर छोड़-छोड़ए द्यूप है तो हम अलग बाठते हैं है ना कुछ पॉलिनेशिया माइक्रोनेशिया मिलनेशिया अलग तरीके सुन को देखते हैं वो अलग है और सभ से नीचे यहां पर यह जो प फोकस करेंगे तो भारत आपका ये लोकेटेड है अब भारत हमारा जो लोकेटेड है ये है एसिया को देखो कई भागों में बाढ़ते हैं अब एसिया महादियूप को हम कई भागों बाढ़ते हैं हमारा भारत एसिया में वस्तित है और भारत दच्छड एसियाई देश है आ बाद में कोई भी किसी को कमेंट करना है कुछ भी करना हो बाद में समय दूंगा आप लोगों को अभी सिर्फ आपको समझना है और चीजों को देखना है तो यहां पर यह आपका जो है भारत जो है कहां पर अवस्तित है दच्छड एशिया में ठीकि आप दच्छेश जब से पाकिस्तान लगातार जो है यहां पर कस्मीर वाला मुद्दा क्योंकि दच्छेश एक क्या है बहुँ चेत्रिय संगठन के तौर पे जहां पर कई देश जुड़े हुए थे दच्छेश में पाकिस्तान था भारत था आपका जो है नेपाल था भूटान था जो दच्छिड समाधान का मंच समझ के इसको चल रहा था इस कांट से आप रसंगीख हो गया इस समय विम्स्टेक एक दूसरा बड़ा संगठन है जो इसमें बंगाल से जुड़े वह जितने भी कंट्रीज है उनको इसमें रखा गया है अभी आप लोग ने हाल फिलाल में खबरों में जो है जो है पाकिस्तान मुद्दा उठाता रहता है किसका पाकिस्तान जो है इसी जम्बू कास्मीर को ले करके तो जब पाकिस्तान एक प्रोपागेंडा क्रियेट करता है जम्बू कास्मीर में अस्थिरता का वातावर्ण पैदा करता है और निशित तोर पे भारत के आंत पाकिस्तान का है कुछ हिस्सा उसने चीन को दे दिया है कुछ हिस्सा जो है चीन ने अबैद रूप से भी कपजा किया है जो हमारा सकाई चीन वाला छेत्र है लद्दाग का ठीक है तो भारत की लोकेशन की बात करें तो लोकेशन आपका एसिया में हैं और देखे एक चीज औ प्रत्वी हमारी प्रत्वी को जीरो डिग्री ये भूमद रेखा है दो भागों में विभाजित करती है देखो ये अच्छांस रेखाएं है जो है पश्चिम से पूरब दिशा में बृत्ताकार खीची गई है और जो आपकी उत्री दुरू को दच्छनी दुरू पे मिलाती ह को देशांतर देशांतर रेखा हैं बोलते हैं तो लेटिट्यू लोंगिट्यूड ये जो है आपकी किसी भी छेत्र की लोकेशन बताने में और जो देशांतर रेखा है इंसे तिथी और समय भी पता चलता है है तो ये महात्यपूर्ण भूमी का निभाती है जी पीएस वग करता है किसी भी छेत्र की लोकेशन हो गयरा हम इससे पता चल पाती है तो ये कालपनिक रेखा हैं और मैं आप लोगों ने एक मेरा वीडियो यदि देखा हो यदि नहीं देखा तो जरूर देखेगा भारत दर्सन कारकरम के तहत मैं जारखंड के और मांजी छेत्र में गया अधादई इस एकडमी की यूटूब चैनल पे प्लेइलिस्ट बनी हुई है जिस प्लेइलिस्ट का जो है नाम है भारत दर्सन बाई अजास्तर तो उस वाली प्लेइलिस्ट पे आपको डिटेल से मिल जाएंगे सारे के सारे उसमें करकरेखा वाला एक वीडियो मिल जिसमें मैंने करकरेखा में खड़े हो करके अच्छा देसांतर पड़ाया है आपको और अच्छे से डिटेल से समझ में आ जाएगा ठीक है तो यह आपका जीरो डिगरी जो है आपका यह भूमद रेखा कहलाता है यह प्रत्वी को दो भागों में बाढ़ता है यह उत्तरी वाला हिस्सा है तो इसको बोलते है उत्तरी गोलार्थ ठीक है और यह वाले हिस्से जो नीचे वाला हिस्सा है इसको बोलते है दच्छडी गोलार्थ ठीक है अब भारत का जो अवस्थती है वो आठ डिग्री चार मिनट से ले करके आठ डिग्री चार मिनट से ले करके उत् नॉर्थ जो है आपका लैटिट्यूट है आठ डिगी चार मिनट नॉर्थ लैटिट्यूट से लेकर के आपका अवस्तित है 376 मिनट अभी यह मैं याद करवा दूंगा टेंशन मतलो यह 84 376 ऐसे याद करवोंगा भी तो याद हो जाएगा तो भारत आपका उत्तरी के हिसाब से भूमद रेखा के हिसाब से इसी प्रकार से जीरो डिग्री देशांतर भी है जीरो डिग्री देशांतर आपका इसको हम जो है प्रधान मध्यान रेखा बोलते हैं कहां से जाती है ग्रीन विश से जाती है कहां से ग्रीन विश लंदन में अवस्तित है तो यह य पुर्वी निटु और वहत सिंपल सा है याद रखिएगा हमेशा के लिए और भारत जो आपका आवस्तित है, जो अब कहा पी आवस्तित है भारत? एक मिनट भारत आपका पूर्वी गोलार्द में अवस्तित है पूर्वी गोलार्द भारत अवस्तित है आपका पूर्वी गोलार्द में तो देखे यहां पर देखे तो यदि हम अच्छांस रेखाओं की बात करें तो उसके हिसाब से उत्तरी गोलार्द में और यदि हम है यह थी महाद्यूपु की बात करें इस्यआ महाद्यूप में भी दच्छण एसियाई देश है और भारत जो है आपका उत्छाइस विस्तार की दृष्टी को ऊत्रीगोलार्थ में और देशांत्रीव श्तार कीão से पूर्वी गोलार्थ में अवस्ती थाई यह आप को रट लेना है सभी को देख लेना है ठीक है सिंपल सा मामला है और इस आधार पे भारत को हम देख सकते हैं अब देखे थोड़ा सा हम भारत को लेकर के समाने जनकारी और समझने का प्रयास करेंगे ठीक है कुछ महत्यपूर्ण जो है हम पक्षों को समझने का प्रयास करेंग अपने भारत के दृश्णी कोड में कुछ तत्थ है जो है मैं सुरुवात में आपको आधार बूत क्लास है चुकिए basic क्लास है तो मैं आपको कुछ तत्थ है बताऊँगा और बात में कुछ क्वेश्चन्स भी आपको प्रैक्टिस कराऊंगा इसी से जुड़े हैं सारे तत् करूंगा उन्हीं चीजों को जादा ले करके चलूंगा ठीक है अब चलिए बात करते हैं कि भारत का छे तरफल क्या है बिश्चों में कौन सा इस्थान रखता है टोटल छे तरफल कितना है और किस हिसाब से इसको पूरा का पूरा जो फैक्ट्चुल और तथ्यात्मक चीजे है तो सारी की सारी चीजों को समझाने का प्रयास करूंगा आप लोगों को रटवाने का भी प्रयास करूंगा कि आप लोग इसको रट लेज़ें सबसे पहले हम भारत का छेतरफल रटेंगे भारत का हम पहले विस्तार देख रहे हैं कैसा विस्तार है ये आपका छेतरफल के अधार पर भारत कैसा है अभी अच्छांसी और देशांत्री नहीं चलेंगे अच्छांसी और देशांत्री भी आपको मैं बता दूँगा भारत का कुल शेतफल इसको याद कर लो रट लो ठीक है याद करना है रटना है कितना है आपका 3287263 इसको ऐसे याद कर लो 328 सबसे पहले याद करो 328 328 इसके बाद 72 63 328 62 63 यदि हम देखें तो यह कितना है 87263 आगे तीन है पीछे तीन है क्योंकि कई बार कंफ्यूजिंग एक्जाम हॉल पे मतलब आता है एक बार एक कुशन पूछ लेता है और नई भी पूछता तो आपको अपने देश का छेतरफल याद होना चाहिए रटा होना चाहिए तो बहुत आसान है 32, 87, 62, 63 32, 87 मुबाइल नमबर की तरह याद कर लो 32, 87, 262, 87, 262, 87, 263 ऐसे याद कर सकते हो या जो भी आपको सही लगे आप इसको मुबाइल नमबर की तरह याद करके किलो मीटर स्क्वाइर वर्ग किलो मीटर के हिसाब से आप इसको देखेंगे सिंपल सा है भारत का अच्छांसी और देशांत्री विस्तार इसको ले करके हम चलेंगे ठीक है इसको देख लीजे सभी लोग एक बार कितना है 32, 87, 263 वर्ग किलो मेटर रट लेना है सभी को अब एक बहुत इंपोर्टन बात आती कि अच्छा विस्तु के इसाब से देखें तो विस्तु में भारत का कौन सा इस्थान है छेत्रफल के अधार पे तो भारत का सात्वा इस्थान है कैसा इस्थान है भारत का सात्वा इस्थान है और विस्तु के ट सत्तर से गहतर पर्षंट आपका जल है सब जानते हो आप लोग सत्तर से घहतर पर्षंट जल है भारत का सातों इस्थान है, तो भारत के पहले के च्छाय कौन कौन से देश हैं, ये भी आपको याद करना होगा, ये भी आपको देखना होगा, चलिए, मैं एक एक करके पहले तो आपको बता देता हूँ, फिर मैप में दिखा देता हूँ, सबसे पहले रूश, नमबर एक प दाजील है इसके बाद ऐच्ट्रेलिया है फिर आपका बारत आता है चाटवे नंबर पर अब इसे झिटकों मान्चितर पर देखते हैं यह आपका बिशू का मान्चितर है आप सबी का नंबर 1 आपका है रूस यह ग्रीन कलर से पूरा रूस ही है पूरा रूस ही है मैं एक बार इसको यहाँ पे इसकी आउटलाइन बना रहा हूँ यह आप देख रहे हैं सब रूस है और अभी इस समय आपको पता है कि बिस्व में एक बड़ी तरासदी चल रही है रूस इस समय संघरसरत है यूकरेन के साथ नाटो देशों और एक तरीके से देखें तो प्रत्यक्ष रूप से तो हमें रूस यूकरेन के साथ संघरसरत दिखता है वहीं यदि हम अब प्रत्यक्ष रूप से देखें तो नाटो देश जो है इसके पीछे खड़े हुए हैं और नाटो देशों के द्वारा यूक्रेन को मोहरा बनाये गया है इस पूरे युद्ध के लिए तो एक बड़ी तरास्दी चल रही है रूस यूक्रेन के बीच में यदि युद्ध नहीं रुखता है तो आगामी समय में एक भयावश संकट बन सकता है बहुत बड़ा संकट हो रही है परुमाड युद्ध की स्थिती भी बन सकती है तो कहने के मतलब है कि एक तरीके से मानवी तरास्दी है युद्ध कभी भी बेहतर नहीं हो सकते ना कभी युद्ध बेहतर है ठीक है तो पहले नमबर पे आपका रसिया है दूसरे नमबर पे आपको तुरंत रसिय आर्केटिक बृत्त के आसपास भी ये पूरा का पूरा आपका क्या है कनाडा है ठीक है तो दूसरे नमबर पे आपका कनाडा है क्या है कनाडा याद कर लेना है सबको तीसे नमबर पे आपका ये USA संयुक्तराज अमेरिका तीसे नमबर पे USA तीसे नमबर पे आपका USA है ठीक ह चौते नमबर पे चाइना पांचों नमबर पे दच्छडी अमेरिका चलिए ब्राजील है पांचों नमबर पे ब्राजील है दच्छडी अमेरिका महादियूप में इसके बाद जो है छटवे नमबर पे आस्ट्रेलिया है आपका 6 नमबर पे आस्ट्रेलिया सात्वे में हम है यह उपर के टॉप जो आपके शिक्स हैं उपर के याद के लिजे साथ वे में भारत है पहले रूश कनेडा अमेरिका फिर चाइना फिर इसके बाद ब्राजील फिर आस्ट्रेलिया फिर आपका भारत रट लेना चाहिए आपको बहुत कठी नहीं है सिंपल सा है यह और इसको सबसे बड़ा देश जो है आपका अफ्रीका का कौन सा है वो है अलजीरिया अलजीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है और देखें वर्ल्ड में तो टेंथ नंबर पे अलजीरिया आता है दचडी अमेरिका में दो बड़े देश यह आपके ब्राजील और अर्जिंटीना दिख रहे हैं कनेडा और यूसे दो आपके उत्री अमेरिका में दिख रहे हैं और एशिया में देखे जाएं तो आपका रसिया हो ग से दूसरा इस्थान अब दूसरा इस्थान पहले नमर पर चाइना है आप सब को पता है फिर आपका भारत है फिर आपका जाके अमेरिका के फिर इंडोनेशिया में आपको रट लेनasya है ठीक है इस यहान का काफी हिस्सा पाकिस्तान के बाद अबैद कबजे में है आज ये भी डेटा आप लोग को याद कर लेना है पाकिस्तान के कबजे में कितना है भारत 78,114 वर किलो मेटर पीयोके कितना है ये टोटल आपका 78,000 अभी जो बरतमान में पाकिस्तान के पास है टोटल 78,114 वर किलो मेटर ठीक है 78,000 ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना ये जो मैंने आपको छेत्र फल बताया 32, 87, 263 ये जो छेत्र फल है हमने भारत का बताया इसमें सब समलित है आपका ठीक है पीयोके में है आपका 78,114 वर किलो मेटर आपका पीयोके का छेत्र है पाकिस्तान अधिकृत कस्मीर 78,114 वर किलो मेटर आपका पीयोके है कितना है 78,114 इसके बाद देखे पाकिस्तान ने काफी बड़ा हिस्सा दे रखा है किसको चीन को दे दिया है कितना दे दिया है याद रखिएगा चीन के पास ये वाला छेतर है आपका ये जो असकाई चीन का छेतर है न ये लद्दाक में जो लद्दाक का ही एक हिस्सा है जब 1962 में युद्ध हुआ उस पाकिस्तान एकोनोमिक कॉरिडॉर बनाए गया है, जो चाइना पाकिस्तान एकोनोमिक कॉरिडॉर है, तो लग बग 5181 किलोमीटर का छेतर यह पाकिस्तान ने चीन को लीज में दे रखा है, ठेक है, 5181 किलोमीटर का छेतर पाकिस्तान ने चाइना को लीज में दे रखा है, और साथ ही यदि हम देखें तो चाइना ने भी अधिकरित कर रखा है भारत का एक बड़ा हिंसा जिसका नाम है अबैद कबजा है 1962 की युद्ध में एक अबजा हुआ ये आपका हुआ है टोटल 37,555 ये कुछ डेटा है रफली आपको अपने देश के बारे में पता होना चाह है जो कि आपका प्योके वाला चेतर है इसके बाद चीन ने जो है पाकिस्तान ने 5,180 किलोमीटर चीन को दे दिया है और चीन के द्वारा जो है 37,555 किलोमीटर क्या किया गया अबैद कबजे के तौर पर रखा गया है ठीक है ये भी आपको ध्यान रखना है सब लोग बहु है ठीक है चलिए अब आगे बात करते हैं भारत का उत्तर से दच्छिड विस्तार और पूरव से पश्चिम विस्तार थोड़ा सा हम अच्छांस और देशांतर भी जो है वो तो मालीजे मैं आपको डिसकस करूंगा सारी चीजे वो याद कराऊंगा लेकिन यहां पे चुकि वैसे ही आपको जो है मैं पढ़ाऊंगा भी और उससे बहुत सारी जनसंख्या बदलाओ होगा भी दोजार गेरा की ही जनगर्णा के अंतिमाक्रे हमारे पास है यह वाला आप देख रहे हैं यह भारत का छेतर फले भारत को हम उत्तर से दच्छिड विस्तार और पूरव से यह पिर से जादा है कितना है 3214 km बदेश चाहओ याद रखेगा यह आपका है बतिश चौदा उत्तर से दच्छिण विस्तार भारत का कितना है थे जैब यह आपको पूर्व से पुष्शम यानि की यह आपका वेस्ट है यह आपका एस्ट है यह आपका नौर्थ है यह आपका साउत है तो पूर्व से या पश्शिम या पश्ण संjes पूर्व कहें लिए ऊनिस सो ते तीस किलोमीटर 2933, याद कर लेना सब को, यह रट लेना है आपको, अब मांचित्रन नहीं भूलेगा आपको, रट जाएगा, आपके दिमाग में छप जाएगा, ठीक है, कितना है, 3214 किलो मेटर, 3214, यह फैक्ट है, तत्थे हैं, आपको पता होना चाहिए, बहुत जरूरी है, फैक्ट है, बात मैं आपको बताई थी, कि विश्व में दूसे नंबर पे है, पूरे विश्व की लगभग, 17.5% अबादी कहां आपकी लोकेटेड है, भारत में, भारत में पूरे विश्व का छेतरफल कितना है, 2.4, छेतरफल 2.4%, जनसंख्या 17.5%, पूरे विश्व की कुल जनसंख् आपका टोटल विश्व का छेतरफल है, ये दोनों आपको याद कर लेना है, तो ये देखे, काफी सारे फैक्ट और तथ्थ मैंने आपको बता दिये, ठीक है, एक चीज़ और आपको बता जाता हूँ, बरतमान में हम भारत की राजनितिक मानचित्र की बात करें, तो कर लेना है, कि भारत में बरतमान में 28 राज्य है, और आठ केंदरसासित प्रदेश है, 28 राज्य और आठ केंदरसासित प्रदेश है, क्यों? जम्बु कासमीर राज्य को, आप सभी को एक डेट याद होगी, 5 अगस्त, 5 अगस्त 2019 को एक बिल लाए गया था, एक विध्यक ल लागू हो गया था, संसत के दोनों सदनों से पारित होने के बाद, और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के साइन होने के बाद, उसको लागू कर दिया गया, सरदार बलब भाई पटेल की जैनती है, 30 अक्टूबर 2019 में मलब देश को, उसको एक तरीके से 30 अक्टूबर को, उस खान सभब बना दी गई, अभी परसीमन के बाद वहां चुना होने वाले हैं, और दूसरा आपका लद्दाग, ठीक है, लद्दाग 6 यूनियन टिरेटरी है, तो लद्दाग एक यूटी बनाई गई है, एक यूटी आपका लद्दाग है, यूटी और दूसरा आपका जम् होती थी, और यहां पर दमन है, दमन द्यूप, यह फैले हुए हैं, द्यूप आपके भी गुजरात टट के पास है, काठियावार टट जो आपका है, या फिर खंबात की खाडी के पास सवस्तित है, यह वाली लोकेशन आप देख रहे होंगे, तो इनको आपस में मिला करके एक केंसासित प्रदेश बना दिया गया, ठीक है, सिलवाशा और द्यूप दोनों को मिला दिया गया, तो अब इसको दादरा नगर हवेली बोलते हैं, और इनकी राध्धानी दमन ही है, ठीक है, तो यह आपको धिहान रखना है, थोड़ा सा, तो अभी टोटल बरतमान में अधि हम राजनीतिक तोर पे देखें, तो 28 राज जाओर हमारे टोटल आठ केंदर साशित प्रदेश है, ठीक है, यह धियान रखना है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, राजनीतिक मानचितर को थोड़ा सा गती से देख लेते हैं, एक बार मैं आपको यहाँ पे भारत का पोलिट मानचितर है, मैं थोड़ा सा नौर्च से पूरा नीचे जाते हुए, फिर उपर उठ हूँगा, ठीक है, सबसे पहले आपका लद्दाख है, सब को पता है, यह वाला पूरा हिंसा, यह पूरा लद्दाख है, ठीक है, इसके भी मानचितर को लेकर कनफ्यूज आने, लेकिन मानचितर मैं बता रहा हूँ, यही मानचितर आपका सरोमानमत है, तो देखें तो प्योके वाला चेतर जो आपका है, यह सारा का सारा आपका, किसके पास है, टोटली आप देखेंगे, तो यह पूरा का पूरा बिवादी है, लद्दाख शेतर में आता है, बाकि यहां पे पाकिस्तान के कबजे का कस्मीर है, जिसको पाकिस्तान अजाद कस्मीर बोलता है, वो भी जो है आपका जम्बू कास्मीर में आता है, ठीक है, तो यह एक पहला हो गया, यह यूटी है आपका, पहले सबसूपर लद्दाख है, फिर दूसरे नमबर पे आते हैं, दूसरे नम यदि भारत का सबसे उत्री राज्य पूछे हिमाचल प्रदेस आएगा भारत का सबसे उत्री राज्य हिमाचल प्रदेस क्योंक horse लद्दाख राजनी एकेंसासित प्रदेस है जम्बू कास्मीर राजनी एकेंसासित प्रदेस है तो कभी कोश्चन मान लो बन जाए कि भारत का सबसे उत्री राजनी कौन सा है तो फिर हिमाचल प्रदेस आएगा ठीक है हिमाचल प्रदेस ये तीसे नमर पे आपका हिमाचल प धर्म साला दो राधदानी है धि пока द्यान रख्य강 हमाचा प्रदेश की बहुरा द्याने लड़्दाक ले जम्बू कास्मेर की स्री नगर और जम्बू इसके बाद पंजाब की और हारियाना की दोनों की साज्हा राधदानी है जिनको हम चंडीगर प्रते हैं थीक़ है दोनों राजिस्थान राज्य भारत का सबसे बड़ा राज्य आपका राजिस्थान है भारत का सबसे बड़ा राज्य इसकी राध्धानी सब को पता है जैपूर है ठीक है राजिस्थान की राध्धानी जैपूर है साथ संभाग है 33 जिले है ठीक है राजिस्थान में इसके बाद है यह हैं आपके दमन एंद्यूप और दादरा नगर हवेली यह आपको ध्यान रखेगा इधर चंडीगर की रादधानी चंडीगरी है चंडीगर एक केंसासित प्रदेश भी है यूटी भी है क्योंकि दो राज्यों की रादधानी है तो इस कारण से उसको यूटी कनवर्ट कर पञ्जाब की रादधानी चंडडीगर हड्याणा की चंडीगर और चंडंडिगरी द्यान रखेगा राइस्तान जैपूर गुजरात गांडी नगर इसके बाद यहां पर दादरा नगर हवेलेन की रादधानी आपकी दमन है और इसके बाद ये आपका ये वाला छेतर जो है आपका ये महाराष्ट का छेतर है ठीक है इसकी रादधानी आप सब को पता है कि महाराष्ट की रादधानी आपकी मुंबई है ठीक है महाराष्ट की भी दो रादधानी नागपूर भी इसकी एक द राधधनी पन्जी है। कोंकरट एक करणाट की राधधनी बंगलूरू है। करणाट की राधधनी बंगलूरू है। इसके बाद यहीं पर लग भग तीन राज्जों में फैला हुआ है। तीन राज्य और चार जिले हैं इसके, पहला तो है ये पुदु चेरी, इसकी राधध estoyaki की पुदु चेरी है, इसका एक राज्य४का, एक केरल के पास है, एक जिला इसका केरल के पास है, पुदुचेरी केंसासित प्रदेश है, इसमें विधान सवः भी है, तीन सदस्य वि दूसरा आपका है यनम, यनम आपका आंध प्रदेश में पढ़ता है, इसके बाद दो तमिल नाडु में जगह है, एक पुदूचेरी है और तीसरा कराईकिल है, तो आप देखें भारत का यदी हम देखें, तो एक तरीके से राजनितिक दृष्टिकोंट से सबसे ज़्याद चेतर, सब जगह चेतराया हुआ है, चार जगहों में, एक आपका माहे, दूसरा पुदूचेरी, फिर यनम, फिर कराईकिल, तीन राज्यों में, केरल, तमिल नाडु और आंध प्रदेश में, जो है इसकी बस्तियां है, फ्रांसीसी बस्तियां है, तो वो आपकी चेतराय ह हुई है, तो याद रखना है, केरल की रादधानी सब को पता है, त्रिव अंत पुरार्म है, ठीक है, सब जानते हैं, इसके बाद तमिल नाडु की रादधानी सब को पता है, चिन्नाई है, तमिल नाडु की रादधानी चिन्नाई है, दच्छडी राज है, ये केरल में माल तो आंद्प्रदेस की राधानी अम्रावती अभी आंद्प्रदेस में भारत का 25 सवा हाई कोड बनाये गया है अम्रावती में ही अवस्तित है वह किया अद्प्रदेश और तिलंगाना की तर के और इसकी राद्दानी अमरावती है, पचीसों हाई कोड भी आंदर प्रदेस में बनाए गया है, ठीक है, इसी के बगल में है तिलंगाना, तिलंगाना की राद्दानी हैदराबाद है, पहले साजा राद्दानी की बात थी लेकिन अब राद्दानी चुनली गई है आंदर प को पता है कि उसके परेडाम सुरूब भारत के सरकार के द्वारा उस समय सरदार बल्लब भाई पटेल थे उनकी दुरूर दृष्टी के कारण ही हम इस पूरे च्छेतर को भारत में मिला पाए और निशित तोर पे यह पूरा का पूरा च्छेतर भारत का हिस्सा बन पाया ठीक है उतकल टठ है आपका यहां पर इसके बाद यह आपका जो है यहीं पर वेश्ट बंगाल है ठीक है पश्चिमी बंगाल रादधानी सब को पता है कोलकाता है यह भी आपका काफी उपर तक बहुत संकीन है यह और यहीं पर चिकन नेक भी है आपका सिलिगुडी कोरिडोर जोड़ा हुआ है इसके बाद हम थोड़ा सा नौर्थी师 चलते नौर्थी师 में सेबन सिस्टर यह साथ सिस्टर प्लस वन का कॉंसेप्ट है प्लस बोन मतलब सिक्किम, сाथ सिष्टर कौन है अउडाचा प्रदेश, सबसे पहले भारत में सुर्योधय अउडाचल प्रदेश में होता है, ठीक है, क्योंकि ये भारत के सबसे पूरवी पूरवी छेतर है, यहां पर कीबुतू एक जग TL है, भारत का सबसे पूरवी फिर मिजोरम की राध्धनी आई जौल, फिर से एक बार देखते हैं, अउडाचा प्रदे सीटानगर, नागलेंड कोहिमा, मडीपूर इंफाल, मिजोरम आई जौल, थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है बच्चों को मडीपूर और मिजोरम में, तो मडीपूर की इंफाल है, तृपूरा तीन तरफ से बंगलादेश से घिरा हुआ है, और तृपूरा की राध्धनी अगरतला है, इधार आपका मेघाले है, मेघाले की राध्धनी शिलोंग है, और असम की राध्धनी दिष्पूर है, तो ऐसे सात जो है, इनी को हम नौर्थ हीस्ट कहते हैं, ये इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पर आपका बिहार है बिहार की रादधानी पटना सब जानते हैं जारखंड है जारखंड की रादधानी राची है बिहार और जारखंड पहले एक ही होते थे और आपका अब मलब सन 2000 में अलग अलग हो गए यह तो बिहार की रादधानी पटना जारखंड की रादधानी राची बड़ा सांदार जो है एक तरीके से देखा जाये तो यहाँ पे इतिहास रहा इस पूरी भूमी का और यह जंज शल प्रभावीचेत्र इदीरे दीरे यहां पर नक्सली प्रभाव क法 स्पाम हो रहाए ठीक है इसके बाद जुक है यहाँ पे supply मदफ्रदेश कर दोन के द्वारा ब देश की रादधानी यहां पे लूकेटट है जिसका नाम है दिली देश की रादधानी आ यहां पे दिली हैं तो भारत की रादधानी है और यह एक केंसासित्प्रदेशая तो यहाँ पे मुखमंत्री भी होते हैं लेकिन ऑरल देखा जagit तो पावर जो है वो होते हैं जो लेफटीन गवर्नर होते हैं जो प्रेसिडेंट द्वारा चेन किया जाते हैं यह भी द्यान रखेगा फिर इसके जश्ट उपर पहले उत्तर प्रदेस का हिस्सा होता था उत्तराखंड यह भी सन-2000 में अलग हो गया सं-2000 में तीन श्टेट अलग हुए बिहार से जारकंड उत्तरप्रदेस उत्तराखंड और मध्ड प्रदेस छतिस गड़ ठीक है तो इसकी राधदानी है आपका दहरादून ठीक है और यह जो है अब आगे चलते हैं चोतिसवा और पैतिसवा से यह आपका सिक्किम बना है पैतिसवा से पूर्ण राजी का दर्जा प्राप्त हुआ है चलिए अब आगे कुश्चन मैं कुछ यहां पे लेकर आऊंगा आप लोग कमेंट करिएगा ठीक है आप लोग के कमेंट बहुत जरूर प्राप्त है यह जब भी कभी कुश्चन दीजिए तो पहले यह जरू देख लिजिए कि सही और गलत में से क्या पूछ रहा है इससे क्या होगा आपको दिक्कत नहीं होगे कहरा है भारत बिश्चु का पांच वहां सबसे बड़ा देश है गलत है भारत बिश्चु का साथ वहां सबसे बड़ा देश है ठीक है सेवेंथ है कहरा यह इस्थलमंड के कुल छेत्रफल का दो दसम्लों चार प्रिश्चत भाग अधिक्रित की हुए यह कथन सही है फिर इसके कहरा समूचा भारत उज्ड कड़िबंद यह चेत्र में अवस्तित है देखो पूरा भारत है और सीटोष्ड कड़िबंद में भी है तो इसका यह जो है जो है देखा जाए तो गलत हो जाएगा यह वाला भी फिर कह रहा है बैयासी डिगरी तीस मिनट पूरवी देशांतर का उपयोग भारतिये मानक समय को निर्धारित करने के लिए यह बी कथन सही है मैं आगे लेकिन यह कथन सही है यह इलहाबाद के 99 से हो करके जाती है भारत की यह पूर्वी देशांतर है साड़े बैयासी डिगरी इसको जो है भारत की मानक समय के रूप में बनाए गया है तो इस तरीके से देखे काथन कौन से सही हो जाएंगे आपके बहुत सिंपल सा है इस तरी सब्सक्राइब करें तो और यह बहुत पूस्ता है कई बार बहुत बड़ी बात नहीं है भारत का संसार के से 2.4 परसेंट है परन्त इसकी जनसंख्या आप सब को पता है कि भारत की जनसंख्या जो है 17.5 परसेंट है तो यह लगभग है मतलब यहां पे 17 परसेंट जो लिखा हुआ है यह आपको याद रखना है लगभग इसका 17.5 परसेंट के आसपास यह है तो इसका 20 ही हो जाएगा सिंपल सा है ठीक है अगला कहरा भारत में कितने गाउं है देखो भारत में गाउं की संख्य की बात करें तो जो 2015 की जनगर्णा थी 2015 की जनगर्णा की हिसाब से भारत में 6,440,932 गाउं है भारत में यह 2015 की जनगर्णा की हिसाब से युदि आप देखें तो पांच लाग गलत है आठ लाग गलत है इनमें से इसमें कहरा है 6,030,000 भी गलत है इसका सही अंसर डी होगा क्योंकि इसमें जो सही counting है वो है 6,44,932 यह ध्यान रखेगा अगला question कहता है निम्रिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है कौन सा जोड़ा सही नहीं है करा भारत का कुल शेत्रफल मैंने आपको याद कराया भी आपको ठीक है आप सभी को याद कराया तो भारत का लई के आपको अगली क्लास में बताओंगा अबी सिर्फ आप इतना देख लो यह कथन सही है भारत का जो अच्छांसी विस्तार है आठ डिग्री चार मिड़ मुलब 84 से लेकर 376 मैं अगली क्लास में आपको रटवाऊंगा ये और दूसरा भारत का देशांत्री विस्तार है ये 687 से लेकर 97 यानि अर्शा डिग्री साथ मिनट पूर्वी भारत में राज्यों की संख्या 28 26 नहीं है तो ये भी आपको याद रहना चाहिए कि राज जी कितने हैं के इंसासित प्रदेश कितने हैं कुश्चन पूछता है ठीक है चलिए अगला कोश्चन है भारत के लिए निम्रखित कत्रों में से कौन सा कथन अशत्य है यहां पर गलत 2200 किलोमेटर यह टोटल मतलब कह रहा है जो लेंड बॉर्डर है अपकी तो देखा जाए तो इसका जो है ना आपका 15106 है 15106.7 किलोमेटर के आसपास है लेकिन यह लगबग लगा हुआ है तो यह कथन सही हो सकता है सर प्रतम सुर्योदा इसके मुझोरम राज्य से होता है यह गलत है मिजोरम से नहीं होता अउडाचर प्रदेश से होता है कहां से होता अउडाचर प्रदेश से तो इसमें असत्य कठन क्या हो जाएगा डी नंबर असत्य कठन क्या हो जाएगा डी नंबर ठीक है तो यह एक आपका कुश्चन है और सिंपल सा कुश्चन था यह भी सबी बच्चों से बिशे साग रहे हैं और आप लोग कमेंट जरूर किया करिए आप बताया करिए फीडबैक को ले करके कैसा है और मैंने आपको एटलस बोला है इंडियन वो आपको जो study today publication का और cut and draw ये दोनों आपको मंगवा लेने हैं आपको मिल जाएंगे ठीक है चलिए कमेंट जरूर करके आप बताये कि कैसा आपको session लगा और आगे की class में आपको इस से आगे के topic को याद कर लेंगे एक दो बार revise कर लेंगे तो ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा कुछ भी भूलेगा नहीं ठीक है बहुत basic class